हाय गाइस, Nuxt में आज हम लोग Pages देखेंगे। Nuxt provides a file based routing to create routes within your web application using Vue Router under the hood. तो Nuxt हमें बहुत ही अच्छा file file based routing system provide कर देता है हमारे वेब एप्लीकेशन के लिए, और इसके लिए ये यूज़ करता है Vue Router under the hood. Pages represents views for each specific route pattern. Pages represent करते हैं व्यू को for each specific route pattern. ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी प्रैक्टिकली जब आप देखेंगे तब, लेकिन यहाँ पर डेफिनेशन देखना भी बहुत ज़रूरी होता है इंटरव्यू पर्पज़ के लिए। So every file in the pages directory represents a different route displaying its content. तो Pages बनाने के लिए हमें Pages नाम की पहले एक डायरेक्टरी बनानी होती है, फोल्डर बनाना होता है, उसके अंदर में हम लोग फाइल्स क्रिएट करते हैं और हर एक फाइल जो कि Pages डायरेक्टरी के अंदर है वह एक रूट बनाता है और उसका अपना अपना कंटेंट होता है। यही यहाँ पर लिखा गया है। Pages are vue component and can have the dot vue, dot J S, dot J S X, dot T S, dot T S X extension. तो Pages जो हम लोग क्रिएट करेंगे, यानी कि Pages डायरेक्टरी के अंदर जो फाइल्स हम लोग क्रिएट करेंगे उसमें Pages कहते हैं। तो वो जो Pages होती हैं वो एक्चुअली में व्यू Components होती हैं, जो कि हो सकती हैं डॉट व्यू एक्सटेंशन के साथ, या फिर डॉट जे एस, या फिर डॉट टी एस, या फिर डॉट जे एस एक्स, या फिर dot T S x extension के साथ ये फाइल सब क्रिएट कर सकते हैं अपनी मर्जी से। बट नॉर्मली हम लोग डॉट व्यू फाइल ही यूज़ करते हैं ज़्यादातर। This directory is optional, meaning that Vue Router will not be included if you only use app.vue, reducing the application bundle size. तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप Pages का यूज़ कीजिए अपने प्रोजेक्ट को बनाने के लिए। अगर आपका प्रोजेक्ट छोटा है प्रोजेक्ट और सिंगल पेज से आपका काम हो जा हो जा रहा है, मतलब एक ही बहुत बड़ा लेआउट Pages वगैरह क्रिएट करने की आपको आवश्यकता नहीं है, तो उस केस में आपको Pages फोल्डर क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, डायरेक्टरी क्रिएट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी Pages नाम की। आप सिर्फ और सिर्फ ऐप डॉट व्यू फाइल से ही अपना पूरा प्रोजेक्ट तैयार कर पाएंगे। उससे आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि Vue Router इंक्लूड नहीं किया जाएगा आपके प्रोजेक्ट में, तो आपका जो बंडल साइज़ होगा वह कम बनेगा। तो आप देखेंगे पहले कि आपका प्रोजेक्ट बड़ा है या छोटा है। अगर छोटा है तो सिर्फ ऐप डॉट व्यू से ही आप काम चला लीजिए, उसी से आपका प्रोजेक्ट अगर बन जा रहा है तो आप उसी से बनाइए। लेकिन अगर आपका प्रोजेक्ट बड़ा है, आपको सेपरेट करना है फाइल्स ताकि आप उसको मैनेज कर सकें अच्छे तरीके से, तो फिर आपको Pages इंक्लूड करना पड़ेगा। उस केस में Vue Router को ये लेकर आएगा इस पैकेज को, और अल्टीमेटली आपका जो बंडल साइज़ होगा थोड़ा सा बढ़ जाएगा। जो है आपको फीचर्स भी मिलेंगी, Vue Router के जो अलग अलग राउट्स आपको मिलते हैं वो फीचर भी आपको मिल जाएगा। तो ये यहाँ पर लिखा हुआ है और ये ऑप्शनल है, जैसा कि यहाँ पर कहा गया है, नहीं भी करेंगे तो भी चलेगा। आप सिर्फ एक ऐप डॉट व्यू जो हमारा फाइल होता है, जो हमारा मेन Components होता है हमारे एप्लीकेशन का, मैंने बताया ऑलरेडी, उसी से आपका काम अगर हो सकता है तो उसी से कीजिए, वरना आप Pages अगर आपको चाहिए तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। वो आपकी, आपके प्रोजेक्ट पर टोटली डिपेंड करता है कि आप क्या चूज़ करना चाहते हैं। अब एग्जांपल दिखा देता हूँ मैं। जैसे कि एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिया हुआ है pages index dot vue. Index dot vue इसमें डिफ़ॉल्ट पेज माना जाएगा। जैसे हम लोग index dot P H P create करते हैं, index dot H T M L create करते हैं, वो तो डिफ़ॉल्ट पेज होता है एक, कि कोई हमारे डोमेन पे हिट करे या फिर हमारे अगर लोकल होस्ट भी रहता है तो उस पर हिट करे तो बिना इंडेक्स लिखे हुए वो हमारा होम पेज की तरह ट्रीट किया जाता है। उसी तरीके से सेम यहाँ भी है। Pages के अंदर में अगर आप इंडेक्स डॉट व्यू लिखते हैं इस नाम से तो ये ऐसा होम पेज ट्रीट किया जाएगा। ये ध्यान में रखिएगा जिससे कि आपको बाद में समस्या ना हो। तो इसमें ये ये क्या होता है, इंडेक्स डॉट व्यू एक फाइल हो गया। ये, ये फाइल क्या, ये फाइल एक व्यू कंपोनेंट है। तो व्यू आप लोगों ने पढ़ा होगा डिटेल में। तो व्यू फाइल के अंदर जो भी आप काम कर सकते हैं, चाहे वह स्क्रिप्ट टैग बनाना हो, टेम्पलेट टैग बनाना हो या फिर स्टाइल लिखना हो, जो भी आप काम करना करते हैं वही सारा काम आप यहाँ भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिंप्लिसिटी के लिए सिर्फ टेम्पलेट टैग को इंक्लूड किया हुआ है। ये एक एच वन लिख के जिसमें लिखा है होम या फिर इंडेक्स पेज आप इसे कह सकते हैं, इस तरीके से टेम्पलेट। इसके अलावा आप एक और पेज यहाँ पर क्रिएट कर लीजिए, जैसे pages slash about dot vue लिखा, तो अबाउट डॉट व्यू हमने लिखा हुआ है, यानी कि अबाउट डॉट व्यू हमारा क्या हो गया, एक फाइल हो गया, और ये फाइल क्या है, एक व्यू कंपोनेंट है। तो इसके अंदर में भी जैसे हम लोग नॉर्मली किसी व्यू फाइल के अंदर कोड लिखते हैं वैसे लिख सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि Pages के अंदर जो फाइल्स बनती हैं उसका एक रूट बनता है। तो हर एक पेज का एक अपना रूट बनता है और उसका अपना कंटेंट होता है। तो कंटेंट आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि इंडेक्स डॉट व्यू के अंदर में home page in home slash index page दिखेगा एच वन में, और अबाउट में अबाउट पेज दिखेगा एच वन के अंदर में, यानी कि बोल्ड होकर हेडिंग होकर दिखेगा। ये कंटेंट दिख रहा है, लेकिन इसका रूट आपको दिखाई नहीं दे रहा। इसका रूट कैसे बनेगा, इसका रूट बनेगा जो भी आपका डोमेन रहेगा या फिर लोकल होस्ट भी है तो लोकल होस्ट जो रहेगा वह स्लैश पे बनेगा आपका इंडेक्स डॉट व्यू जो कि होम पे बनेगा, यानी कि रूट पे बनेगा, और जो भी आपका डोमेन स्लैश या फिर लोकल होस्ट भी रहेगा तो लोकल होस्ट भी स्लैश अबाउट करने पे आपका अबाउट डॉट व्यू के अंदर जो है वह आपका शो होकर आपको दिखेगा। मैं आपको भी प्रैक्टिकली दिखाऊंगा, लेकिन आपको समझ में आना चाहिए कि रूट्स किस तरीके से क्रिएट हो रहे हैं। जो भी आप नाम लिखते हैं फाइल का, वह नाम एक्चुअली में आपका रूट बन जाता है, रूट का एक एंड पॉइंट बन जाता है, ऐसा कह लीजिए। बस डॉट व्यू हटा देना होता है उसमें से। कुछ इनवैलिड Pages देखिए कि कैसे Pages को हम लोग इनवैलिड Pages कहेंगे। Pages must have a single root element to allow route transition between pages. HTML comments are considered elements as well. तो this page will not render when route change during client side client side navigation because it has more than one root element. कौन से पेज की मैं बात कर रहा हूँ, जैसे मैंने लिखा Pages इंडेक्स डॉट व्यू और इसके अंदर मैंने कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है कि टेम्पलेट ओपनिंग या टेम्पलेट क्लोजिंग के अंदर मैंने लिखा डिव, दो दो डिव लिख दिया सिबलिंग में, तो ये नहीं करेगा, एक रूट एलिमेंट होना चाहिए। जबकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो सिबलिंग आ गया, कोई भी रूट नहीं। इन दोनों डिव को एक डिव के अंदर में डाल दिया जाए तो फिर ये हमारा काम करने लगेगा। लेकिन इस तरीके से अगर आप लिखते हैं कि टेम्पलेट के अंदर में सिबलिंग्स बना दिया आपने जिसमें कि कोई भी रूट एलिमेंट नहीं है, तो उस केस में आपका पेज ये इनवैलिड हो जाएगा और ये आपका काम नहीं करेगा। मतलब आप देखेंगे तो आपका काम करेगा, लेकिन जब आप नेविगेट करेंगे क्लाइंट साइड नेविगेशन होगा, जबकि रूट्स चेंज होंगे उस वक्त आपका ये सही तरीके से रेंडर नहीं हो पाएगा। तो ये एक इनवैलिड पेज है, इसको ध्यान में रखिए। दूसरा इनवैलिड पेज होता है this page will not render when route change during client side navigation because of comment. कैसे, देखिए कुछ इस तरीके से।
देखिए ये देखने से लगता है कि एक कमेंट है, कमेंट है तो कमेंट है, क्या है फ़र्क पड़ता है, लेकिन हमारा डिव के अंदर में हमारा मेन कोड लिखा है यानी कि एच वन, लेकिन ऐसा नहीं है। जो आपका कमेंट लिखा हुआ है वो भी एक एलिमेंट के तौर पर कंसिडर किया जाता है। तो एक कमेंट आपका एलिमेंट हो गया और एक डिव आपका एलिमेंट हो गया, तो दो दो सिबलिंग बन गए। इस केस में ये आपका रूट बना नहीं और ये आपका रेंडर नहीं हो पाएगा। तो इस तरह के Pages को नहीं क्रिएट करना है, ये ध्यान में रखिएगा। एक रूट एलिमेंट होना बहुत ज़रूरी है आपके टेम्पलेट टैग के अंदर में, रूट एलिमेंट, जैसे एक डिव बनाई और डिव के अंदर में सारा कुछ लिखिए, डिव का सिबलिंग नहीं होना चाहिए, तभी आपका रेंडर होगा सही तरीके से Pages, वरना नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Pages with app dot vue. तो Pages with app dot vue, देखिए हम लोग Pages दो तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, एक ऐप डॉट व्यू के साथ क्रिएट कर सकते हैं इसको, एक, एक ऐप डॉट व्यू के बिना भी क्रिएट कर सकते हैं। लोग अलग अलग तरीके से इसका यूज़ करते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप दोनों देखें, जिससे कि आप दोनों सीख के रहें, तो आपको जब देखने को मिले अलग अलग तरीके से तो आपके दिमाग में कन्फ्यूज़न ना हो और आप दोनों तरीके से यूज़ भी कर पाएँ। तो पहले हम देखते हैं Pages with app dot vue, यानी कि जो मेन Components है उसके साथ Pages का यूज़ आप कैसे करते हैं। To use pages create pages slash index dot vue. जाहिर सी बात है कि हमें पेज क्रिएट करना पड़ेगा, पेज यूज़ करने के लिए हमने क्रिएट कर लिया, और फिर इस पेज को दिखाने के लिए, आप रेंडर करने के लिए या फिर यूज़ करने के लिए आपको Nuxt पेज नाम का Components अपने ऐप डॉट व्यू फाइल के अंदर में लिखना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पर ऐप डॉट व्यू लिखा, उसके बाद टेम्पलेट लिखना है, उसके बाद डिव के अंदर में Nuxt पेज इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा। फिर जितने भी Pages सब बना लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस एक बार आपको Nuxt पेज अपने ऐप डॉट व्यू में आके लिखना पड़ेगा, तभी आपका पेज का कंटेंट रेंडर होगा, वरना नहीं होगा। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार कि Nuxt पेज क्या होता है, इसको थोड़ा सा डिटेल में जान लीजिए। तो Nuxt पेज एक Components है। Nuxt page is a built in component that comes with Nuxt. Nuxt page is required to display top level और nested pages located in pages directory. तो Pages डायरेक्टरी के अंदर में जो भी Pages हैं उसको दिखाने के लिए Nuxt पेज आपको ऐप डॉट व्यू में लिखना पड़ता है। Nuxt page component accepts name, root and page की प्रॉप्स। तीन प्रॉप्स ये एक्सेप्ट करता है, नेम, रूट और पेज की। Name helps router view render the component with the corresponding name in the matched root records component option. इसका वैल्यू आप एज एज ए स्ट्रिंग देते हैं। उसी तरीके से रूट में रूट में रूट लोकेशन लिखा जाता है। Root is a root location that has all of its component resolved. और पेज की पेज की helps control when the next page component is re-rendered, it takes string or function. Nuxt page also accepts custom props that you may need to pass further down the hierarchy. These custom props are accessible via attrs in Nuxt application. तो ये है बेसिक इसका इंट्रोडक्शन। बेसिक क्या यही इसका इंट्रोडक्शन है Nuxt पेज का। एग्जाम्पल देखिए, जैसे Nuxt कुछ इस तरीके से आपने लिख दिया अपने ऐप डॉट व्यू के अंदर में, या फिर आप अगर पेज की देना चाहते हैं स्टैटिक, ये सिर्फ स्टैटिकली आपका पेज जनरेट करके आपको देगा, या फिर कस्टम, अगर आपको कस्टम प्रॉप चाहिए तो आप इस तरीके से कॉलन माई प्रॉप और जो भी इसका वैल्यू देना आप दे सकते हैं। तो अभी मैं आपको ये ज़रा पहले दिखा देता हूँ कि कैसे आप यूज़ कर सकते हैं pages with app dot vue. फिर हम लोग फिर हम लोग विदाउट ऐप डॉट व्यू पे जाएंगे। एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं N P X nuxi I N I T C H three में इसका नाम था because C H two हमने देखा हुआ था, तो सी एच थ्री मैंने इसमें लिखा, इंटर की प्रेस किया और नक्सी three point two point two अभी तक का जो भी लेटेस्ट है उस पर हमारा ये क्रिएट हो रहा है। C D C H three करके इस अंदर चलेंगे और NPM इंस्टॉल करके सारे डिपेंडेंसीज पहले इंस्टॉल कर लेंगे। सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो चुके हैं। फिर हम लोग एच सी एच थ्री में आते हैं और यहाँ पर ऐप डॉट व्यू ये हमारा रहा। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टॉपिक हम लोग क्या देख रहे हैं, अपना टॉपिक देख ले हम देख रहे हैं हम लोग pages with app dot vue. अभी के लिए अगर मैं इसको हटा दूँ, अभी हम लोग इसको रन कर लेते हैं एक बार ज़रा। यहाँ पर रन करेंगे N P M run dev dash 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 O, तो वेब ब्राउज़र के साथ ही मेरा ये ओपन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिकली वेब ब्राउज़र भी मेरा ओपन होता है और फिर हमें यहाँ पर दिख जाएगा हमारा आउटपुट, जो भी आउटपुट रहेगा, जो कि एक है वेलकम पेज, आई बिलीव. देखिए ये वेलकम पेज, बट ये वेलकम पेज हमें नहीं चाहिए। हम लोग क्या करते हैं, अपना कस्टम यहाँ पर लिख देते हैं। मैंने आपको ये पहले ही बताया था कि आप सिंपली इसको नीचे कर देता हूँ यहाँ तक, ये हम लोग यहाँ से हटा सकते हैं, ये बिल्ट इन Components है, ये नहीं चाहिए। मैं यहाँ पर लिखता हूँ this is global, this is global from app dot vue, ये लिखा, सेव किया तो ये हमारा सभी Pages में जाएगा। ये भी आप, आप अभी देख पाएंगे। जैसे ये this is global from app dot vue मैंने यहाँ पर लिख दिया, आपको पता चले कि ये कहाँ से है। ये लिखा। अभी हम लोग Pages की बात करेंगे, ये तो हम लोग पहले भी देख चुके हैं। Pages की बात करते हैं तो हम लोग Pages बनाने के लिए पहले एक फोल्डर हमें क्रिएट करना पड़ता है। राइट क्लिक किया, न्यू फोल्डर और Pages नाम से फोल्डर, स्पेलिंग सेम यही रहना चाहिए, कुछ और नहीं होना चाहिए। फिर एक पहला पेज हम लोग क्रिएट करते हैं जो इंडेक्स नाम से क्रिएट करेंगे, जिसका जो रूट बनेगा वो बनेगा स्लैश, यानी कि रूट स्लैश। तो यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, न्यू और इंडेक्स डॉट लिखेंगे व्यू, इंडेक्स डॉट व्यू ये लिखा और ये हमारा बन गया। अभी इसमें कहता है कि आपको टेम्पलेट लिखना पड़ेगा कम से कम, तो मैं अगर यहाँ लिखूँ वी बैस और नहीं चाहिए मुझे ये, तो इस तरीके से मुझे ये एक स्निपेट मिल जाता है। अगर आपको ये इस तरीके से स्निपेट चाहिए छोटा सा कोड लिख के, तो इसके लिए आपको एक एक्सटेंशन की आवश्यकता पड़ेगी, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखिए थिंक ये वाला है vue three V S code snippet, ये इन्होंने बनाया हुआ है, क्या नाम है पता नहीं, बट अभी बहुत ज़्यादा डाउनलोड नहीं है, लेकिन मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ बस मुझे ठीक लगा तो मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये हो गया। अभी हम लोग वापस चलाते हैं यहाँ पर, तो हमने ये वाली फाइल बना ली। इस स्क्रिप्ट का अभी कोई काम नहीं, तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, टेम्पलेट रखते हैं और यहाँ पर एक एच वन बनाते हैं। यहाँ पर एक एच वन बनाया मैंने, लिखा मैंने लिखा होम, या फिर आप इंडेक्स पेज भी इसे कह सकते हैं। तो मैंने लिख दिया इंडेक्स पेज होम या फिर इंडेक्स पेज। ये क्वेश्चन मार्क क्यों आ गया, ये इंडेक्स पेज। अभी ये एक पेज हमने बना लिया। भाई इस पेज में बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, जैसे मैं पी लिख के अगर थोड़ा सा इसमें और लिख दूँ ये टेक्स्ट, तो आपको और अच्छा सा दिखे, अच्छा दिखेगा इसमें। ये कुछ इस तरीके से हमारा ये पेज है, ठीक है। तो इसमें इतना कंटेंट लिखा। अब ये पेज हमें दिखना चाहिए, बिकॉज हमने सीख, हमने पढ़ा हुआ है कि Pages फोल्डर के अंदर जो भी हम लोग पेज क्रिएट करते हैं या फाइल क्रिएट करते हैं उसका एक रूट बनता है और, और यह पेज अपने अंदर के कंटेंट को दिखा सकता है। लेकिन दिखाएगा कैसे? अगर मैं अभी इसमें जाऊं और मैं इसको करता हूँ रिफ़्रेश, और मुझे सर्वर एक बार मैं स्टॉप करता हूँ और वापस से इसको रन करते हैं और देखते हैं कि ये 500 का हमें एरर देता है क्या अभी भी। तो ये हमारा रन हो रहा है और ये एक छोटा सा प्रॉब्लम है Nuxt में जो कि ऑटोमेटिक ये लेता नहीं, वह हमें बार बार कभी कभी बहुत बार हमें यहाँ री स्टार्ट करना पड़ेगा अपना सर्वर, इसलिए हमें लेके चलना पड़ेगा अभी के लिए कम से कम। तो हमें ग्लोबल दिख रहा है बट हमारा पेज नहीं दिख रहा, जबकि पेज हमारा इंडेक्स डॉट व्यू है तो ये इसी रूट में दिख जाना चाहिए था यहाँ पर, बट ये दिख नहीं रहा। एक और पेज बनाते हैं, चलिए दिखाता हूँ मैं। तो हम लोग एक और पेज बनाते हैं, यहाँ पर मैं आया और मैंने राइट क्लिक किया न्यू फाइल और यहाँ लिखते हैं अबाउट डॉट व्यू, ये पेज बनाया और मैं इसी को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर कॉपी किया, पेस्ट करते हैं और ये बस हम लोग यहाँ से चेंज कर देंगे अबाउट पेज, और यहाँ पर मैं इतना से इतना हटा दूँ ताकि हमारा थोड़ा कंटेंट थोड़ा सा अलग दिखे, ठीक है। और इसको कैपिटल कर देते हैं, इसको सेव कर दिया। अभी ये भी हमारा एक पेज बना हुआ है तो हम लोग जानते हैं इसका भी रूट बनेगा। तो इसका रूट कैसे बनेगा, अगर इंडेक्स डॉट व्यू का स्लैश बनता है तो अबाउट डॉट व्यू का स्लैश अबाउट बनेगा। ये मैं बेसिकली आपको बताना चाहता हूँ। अगर हम लोग अभी आकर यहाँ पर देखते हैं, स्लैश में तो दिखा नहीं इंडेक्स वाला डेटा हमें कंटेंट, अब यहाँ अबाउट करके देखते हैं। देखिए अबाउट में भी सिर्फ यही ग्लोबल दिखता है, ऐप डॉट व्यू, ये सभी Pages में दिखेगा। तो ये तो ग्लोबल है, इसका तो कोई काम नहीं है। अगर मैं यहाँ अबाउट की जगह कुछ ऐसा लिख दूँ जो कि नहीं है, जैसे कि मैंने ये कुछ भी लिख दिया, या कुछ भी ऐसा नहीं लिखते, लिखते हैं स्लैश और गीक लिखा, मैंने इंटर की प्रेस किया, देखिए ये फोर ओ फोर बता, ये बताता है इस रूट पे आपका नहीं है, कुछ भी नहीं है। वहीं अगर हम लोग अबाउट पे जाते हैं, अबाउट पे तो ये फोर ओ फोर नहीं देता, लेकिन ये सिर्फ दिखाता है कि पेज का कंटेंट नहीं दिखाता। तो रूट तो हमारा बन चुका है, इससे ये प्रूव होता है, लेकिन कंटेंट नहीं दिख रहा। कंटेंट दिखाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, NuxtPage Component लिखना पड़ेगा अपने ऐप डॉट व्यू में यहाँ पर। तो जहाँ भी आपको चाहिए, जैसे मुझे इसके नीचे चाहिए तो मैं यहाँ पर आऊँगा और लिखूँगा Nuxt पेज, ये वाला मैं यहाँ पर लिख दूँगा। ये ऑटो ऑटो इंपोर्ट हो जाता है, यहाँ पर कोई इंपोर्ट करने का आवश्यकता नहीं है, जैसे आपने यूज़ किया वैसे ही यहाँ इंपोर्ट हो गया ऑटोमेटिकली, ये Nuxt हमारे लिए करके देता है। मैंने अब इसको सेव किया, सेव करने के बाद अब क्या होगा कि जब हम लोग इंडेक्स को हिट करेंगे तो ये पूरा इसके अंदर का जो भी टेम्पलेट है, ये पूरा कंटेंट है, ये इससे रिप्लेस हो जाएगा। फिर जब हम लोग अबाउट को हिट करेंगे तो ये पूरा कंटेंट इससे रिप्लेस हो जाएगा। तो जिस पेज को व्यू करेंगे उसका कंटेंट आपको दिखाई देगा। और ये एच वन ग्लोबल है तो ये सभी Pages में दिखाई देगा। इसको सेव किया, सेव करने के बाद आते हैं यहाँ पर और यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं। देखिए आपको दिख रहा है, ये अबाउट पे आपको दिख रहा है। अब वहीं पर अगर मैं होम पे आपको लेके जाऊँ जो कि स्लैश है हमारा, तो उस केस में आपको होम का डेटा दिखेगा, ये ग्लोबल तो दिखेगा ही, साथ में जो Pages हैं वह भी दिखेगा। तो इस तरीके से आप अलग अलग रूट्स क्रिएट कर सकते हैं, अलग अलग Pages क्रिएट कर सकते हैं। हम लोग एक और देखते हैं इसमें क्रिएट करके। जब मैं यहाँ पर आता हूँ, एक और क्रिएट करते हैं कॉन्टैक्ट डॉट व्यू। अब अब कॉन्टैक्ट व्यू किया, अभी हम लोग इसको पूरे को कॉपी कर लेते हैं कॉपी किया, यहाँ पर पेस्ट मार देते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं कॉन्टैक्ट। तो अभी हमें ऐसा नहीं कि हमने एक नया पेज ऐड किया तो वापस से हमें यहाँ पर आके कुछ करना पड़ेगा, नहीं, एक बार ही आपको ये ऐड करना पड़ता है बस, और कुछ नहीं करना। अब सिंपली जितने भी Pages बनाएंगे वो सारे आपको दिखेंगे, बस आपको उस रूट को हिट करना पड़ेगा। जैसे इस बार मैं कॉन्टैक्ट को हिट करता हूँ यहाँ पे आके और मुझे कॉन्टैक्ट पेज दिख जाएगा। ग्लोबल तो दिखेगा ही, कॉन्टैक्ट पेज दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप Pages बना सकते हैं। Pages के साथ आपको रूट्स मिल जाते हैं और अगर आप उसके कंटेंट को देखना चाहते हैं तो फिर आपको ऐप डॉट व्यू में आके बस ये Components लगाना है और फिर आपको उसके कंटेंट्स भी दिखाई देंगे। ये हो गया Pages with app dot vue का कमाल। मैं यहाँ कमेंट में लिख देता हूँ कि Nuxt page will display respective page content, और ये ग्लोबल है, ये तो यहाँ लिखा हुआ है, इसमें कुछ लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो ये ध्यान में रखिएगा कि जब आप ऐप डॉट व्यू यूज़ करते हैं, जब Pages के साथ ऐप डॉट व्यू यूज़ करना होता है तब आपको ये लिखना पड़ेगा, ये कंपलसरी है, ये ध्यान में रहे। अभी हम लोग इसको क्लोज करते हैं बिकॉज इसमें इतना ही है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। बस इसको हटाते हैं, यहाँ से स्टॉप करते हैं और इससे हम बाहर चले आते हैं। अब देखिए Pages without app dot vue, जी हाँ, विदाउट ऐप डॉट व्यू भी आप Pages का यूज़ कर सकते हैं, यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। कैसे? To use pages, create pages, pages folder create करना, उसके अंदर फाइल्स जो भी आप क्रिएट करना चाहे जिस भी नाम से उस नाम से क्रिएट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इंडेक्स डॉट व्यू एक एग्जांपल के तौर पर लिया हुआ है। Then remove app dot vue from project folder. In this scenario we do not need to add Nuxt page component anywhere. इस केस में आपको Nuxt पेज कहीं भी ऐड करने की आवश्यकता नहीं, आपका ऐसे ही सारा कंटेंट दिख जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पर Pages इंडेक्स डॉट व्यू बनाया, फिर इसके अंदर में हमने कुछ इस तरीके से लिख दिया हुआ है, बस और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। इसलिए मैं आपको इसको करके दिखा देता हूँ क्विकली। इसके लिए हम लोग क्रिएट करेंगे एक नया प्रोजेक्ट, जिसके लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे एन पी एक्स नक्सी और I N I T C H four ये हमारा रहेगा। इंटर की प्रेस करते हैं, ये क्रिएट हो गया। हम लोग C D C H four इसके अंदर चलते हैं और NPM इंस्टॉल करके सारे पैकेजेस इंस्टॉल कर लेते हैं। सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो गई। अभी हम लोग देखते हैं सी एच फोर में आते हैं यहाँ पर और थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोई Pages नहीं, हम लोग सी एच थ्री से Pages दोबारा से क्रिएट नहीं करेंगे, इसी को कॉपी कर लेते हैं, इस फोल्डर का कॉपी किया और यहाँ पर सिंपली सी एच फोर में इसको पेस्ट कर देंगे। होपफुली आप लोगों को ये दिखाई दे रहा होगा, आप एच डी में देखिएगा आपको सब कुछ दिखेगा। तो Pages हमारे आ चुके हैं, इसका मतलब ये है, ये नहीं है कि आपको ये पेज दिखाई देगा। मैं यहाँ से इसको हटा देता हूँ अभी के लिए, सिर्फ यहाँ से हटाते हैं, दिस इज़ ग्लोबल ये लिखा मैंने, इसको सेव किया। इसको रन करते हैं हम लोग। अगर N P M run dev करके मैं डैश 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 ओ इस तरीके से करूँ तो ये मुझे डायरेक्टली वेब ब्राउज़र में ये ऑन ओपन करके दिखा देगा और यहाँ पर मुझे दिख जाएगा कि दिस इज़ ग्लोबल, जो हमारा ऐप डॉट व्यू में वो हमें दिख जाएगा। और अगर हमें पेज भी देखना है तो हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, मैंने आपको बताया था थोड़ी देर में, आपको लिखना पड़ेगा Nuxt पेज Component यहाँ पर ऐड करना पड़ेगा। अगर अभी आप रूट्स में जाके हिट करेंगे, जैसे कि स्लैश में तो दिखा नहीं, अगर अबाउट में करेंगे तो अबाउट का कंटेंट भी नहीं दिखेगा, अगर कॉन्टैक्ट में जाएंगे तो कॉन्टैक्ट भी नहीं दिखेगा, कॉन्टैक्ट का कंटेंट भी नहीं दिखेगा।
तो मुझे ये यूज़ ही नहीं करना, मुझे ऐप डॉट व्यू नहीं चाहिए, तो मैं यहाँ पर Nuxt लगाऊंगा नहीं, तो यहाँ पर Nuxt लगाना है नहीं, जाहिर सी बात है। अभी हम लोग इसको डिलीट कर देते हैं, ऐप डॉट व्यू मुझे नहीं चाहिए, मैंने इसको डिलीट कर दिया कम्प्लीटली। अब क्या होगा भाई, अब कैसे काम होगा? अब तो Nuxt पेज लिखेगा, Nuxt पेज आपको कहीं भी नहीं लिखना और आपका ये अब काम करने लगेगा, बिकॉज अब Nuxt पेज लिखने के कहीं जगह ही नहीं बची है, तो ये समझ जाएगा कि भाई अब हम उसको अपने से काम चलाना पड़ेगा, और यह आपके सारे रूट्स एक्टिव हो जाएंगे और आपका ये काम करना शुरू कर देगा। तो यहाँ पर आइए और यहाँ पर देखिए आपका कॉन्टैक्ट काम कर रहा है, स्लैश कॉन्टैक्ट पे कॉन्टैक्ट काम कर रहा है। उसी तरीके से आप स्लैश अबाउट पे अबाउट पेज आप जा सकते हैं, और अगर आप रूट पे रहेंगे तो आपका जो होम पेज है वो आपको दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप बिना ऐप डॉट व्यू फाइल के भी Pages बनाकर अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर सकते हैं और प्रोजेक्ट्स को, बड़े प्रोजेक्ट्स पर भी काम कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐप डॉट व्यू का यूज़ ही नहीं करते हैं, आप बिना ऐप डॉट व्यू के भी काम कर सकते हैं। तो ये टोटली आप पर डिपेंड करता है कि आप क्या क्या यूज़ करना चाहते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आपका एप्लीकेशन छोटा है, बहुत सारे Pages में कंटेंट रखने की आपका आवश्यकता नहीं है, तो आप ऐप डॉट व्यू ही बनाइए, Pages बनाने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। एक ये पॉइंट याद में रखिए। दूसरा पॉइंट आपको याद रखना है कि ऐप डॉट व्यू और Pages कुछ ग्लोबल चाहिए और फिर Pages में रखने हैं, तो फिर आप ऐप डॉट व्यू के साथ Pages का यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि अभी हमारे पास ग्लोबली लिखने का कोई भी तरीका अभी के लिए फ़िलहाल नहीं है, यानी कि ऐप डॉट व्यू में जो हम लोग लिखते थे वह सभी Pages में आ जाता था कॉमन। तो अगर हम लोग ऐप डॉट व्यू में अगर हेडर लिखते या फिर नैव बार लिखते तो वह सभी Pages में चला आता ऑटोमेटिकली, जबकि अभी हम लोगों के पास वो ऑप्शन नहीं है, हमें सभी Pages में अलग अलग लिखना पड़ेगा। तो उस तरीके का सिचुएशन होता है तो फिर आपको ऐप डॉट व्यू के साथ Pages को बनाना चाहिए। अदरवाइज़ आप सेपरेटली इस तरीके से Pages क्रिएट कीजिए, आपको ग्लोबल नहीं चाहिए, कॉमन वाले चीज़ें नहीं चाहिए, तो आप सिंपली Pages बनाइए और आप अपना काम कर सकते हैं। हालांकि लेआउट भी मैं आपको बाद में बताऊंगा, Layouts भी आप यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपको ऐप डॉट व्यू के बिना भी आप Layouts तैयार कर सकते हैं, बट उसमें बाद की बाद में देखेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल Pages के बारे में ये जानकारी थी। तो लोग दो तरीके से क्रिएट करते हैं, फिर से बता देता हूँ, लोग दो तरीके से क्रिएट करते हैं, एक ऐप डॉट व्यू के साथ और एक ऐप डॉट व्यू के बिना अपने प्रोजेक्ट्स को बनाना पसंद करते हैं। आप अपने हिसाब से जो भी चाहें वह कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।